चाहिए कि मौलाना साहब आप युवाओं को ये हूरों का सपना दिखाना बंद कर दो ये दुनिया कैसे सुधारी जाए उस पे ध्यान दो तो हमारा परपसौल हो जाएगा मुसल्मानों में जो गलतियां आई गही ना जो कमियां आई है मुसल्मानों को चाहिए उसको ठीक कर रहे उन प्रतिकों को नहीं समझ रहे हैं सिंबॉल को नहीं समझ रहे जैसे कि सनातन वाले व्याख्या की जाए तो सनातन के लोग अच्छे से समझते हैं लेकिन मुसल्मानों में चूंकि वह ठ्रश्व कर लेकर हम असकर नज़राते हैं एक फिल्म आने वाली है बहतर हूरी और एक है अजमीर 92, दोनों इस फिल्म में तहीं न कहीं, इस तरह से दोनी फिल्मों को देखा जा रहा है, कि ये मुसल्मान समाज को टागेट करने के लिए बनाए गई है, सवाल में आपसे पहले तो मैं आपसे जाना चाहती हूँ, क्योंकि आप एक मुसल्म जिन तक हैं, समा देखे, मैं एक बात कर देना चाहता हूँ आपको, कुछ चीज़ें इसलाम में हैं, बहुत सेंसेटिव हैं, सभी धर्मों में कुछ सेंसेटिव बाते होती हैं, इन पर बहुत साउधानी से और खूब कर आपको कदम रखना होता और बात करने होती हैं, इसका कारण है, मैंन तो इस बात को हमको इस पस्त रूप से समझ जाना चाहिए, कि हूर का कंसेट इसलाम में हैं, अब गिंती क्या है, यह हम नहीं बता सकते हैं, यह बता सकते हैं लेकिन हूर है बिलकुल, और से ऌब रिवायते हैं, अलग-ईलग, कोई 72 क हैता है, कोई 72 क्य hevता है कोई 73 श्य यह आकड़े आजाते हैं तो लेकिन जो exact है इसलाम में वह मैं बता रहूँ संख्या exact मैं आपको नहीं बोल सकता है पर हूर है यह बिल्कुल सकते हैं सुरह रह्मान में हूर का जिक्र आया हुआ है कि जन्नत की बहुत सारी नेमतों का अल्ला ने जो जो हमें दिया है और इतना दिया है इतना दिया है अल्ला ने उसमें बार बार आता है कि आप अल्ला की किस-किस नेमतों से इंकार करोगे ऐ जिन्नों इंसान तो वो चीज़ उसमें आई हुई है तो अभी आईए आला इरब्यकु मातुकजबान अल्ला की किन किन रहमतों से नेमतों से आप इंकार करोगे जिन्नों इंसान तो अल्ला की उन रहमतों में जन्नत भी बताई गई है जन्नत में हुरे भी बताई गई है तमाम तरह की चीज़ें बताया गया, पल बताया गया, रेहान बताया गया, तुलसी बताया गया, यह सब चीज़ें, संख्या में मैं नहीं जाओंगा, संख्या का exact कोई फिगर ऐसा नहीं, पूर है, पूरो का वर्णन भी है, कि वो कितने सुन्दर होंगी, कैसी दिखती यह मुश्क अंबर, जाफरान से बनी होंगी, उनकी उंचाई भी मुद्दा चल रहे हैं, बहुत सारी वीडियो निकाल निकाल के वाइरल भी हो रही है, जो मुद्दा यह पूरे ग्रैफिक डिटेलिंग देते हैं, जन्नत की, हूरों की, शराबों की, अल्ला अपने हाथ स खुद तीन तरह की शराब होगी, खुद शराब हमें पिलाएगा, एक सो तीस फीट की हूर होगी, ऐसी गोरी होगी, वो नूर होगा, अल्ला के नूर से पैदा हुई होगी, वो हमारे लिए होगी, आखिर यह कहां पे लिखा हुआ है, क्या इस तरह को कोई वर्णन मिलता ह जन्नत का पूरा किस तरह का होगा शराब की नहरे शहद की नहरे और यह बहुत सारी जाइफ भी कहते हैं बहुत सारी हदीसे किसी ने हदीस ओरिजनल थी नहीं अपने मन से देखिए हदीस एक्चुली में है क्या पगंबर हजरत मुहम्मद बहुत यह बात कही और on जो काम किए उन सब को मिला कर अगे ज़य in कि मुछ नहीं की शाथ कई है दस रही के पास आते कह रहा हूं जी वहां पे शराब भी होगी और कौन पिलाएगा कौन सी यूर पिलाएगी माज़ा लागे अल्ला शराब पिलाएगा इस तरह की बाते तो नहीं करने चाहिए लेकिन इसमें एक बड़ी बात समझने लाइक जो यह है कि कुछ प्रतीक कुछ इशारों में कुछ बात कही जाती है ताकि हम इस दुनिया को सुधार सके उस प्रतीक और इशारों को सनातन वाले व्याख्या की जाए तो सनातन के लोग अच्छे से समझते हैं लेकिन मुसल्मानों में चुकि वो धर्म सुधार आंदोलन नहीं आया है जो कि हिंदूों में आया इने स्वामी स्वामी देन सरस्वति आया राजाराम मुहन राय तमाम तरह के मुसल्मानों में भी कुछ आधुनिक धर्म सुधार आने थे तो नहीं हो पाए जो आदे उनको कह देते हैं कि ये इसलाम के विरोधी हैं बदनाम करें तो वो उन चीज़ों को एस इटीज ले रहे हैं उन प् बादत नहीं की केवल नमाज नहीं पड़ी केवल सजदे में नहीं चले गए कि अब मैं इस बाढ़ से बचने के लिए अल्ला से माँगा बलकि उन्होंने साइंस टेक का इस्तेमाल किया और पूरी मेहनत की एक शिप बनाने में आज के बड़े-बड़े इंजिनियर वो शि हम समझें तूटने के लिए एक सितारा काफी होता और समझदार के लिए बस एक इशारा काफी होता है इस दुनिया में हम औरतों के साथ अच्छी इज़त करें उनकी इज़त करें उनके साथ अच्छा वैभार करें अपनी मा बेहन बेटियों की इज़त करें हमारी जो पतन है उसकी इज़त करें इसल के लिए पहले तो हूर का एक बड़ा एक धाचा खीचा गया उसका ग्राफिक पुरा बनाया गया कि हूर इतनी खूबसुरत होगी इतनी खूबसुरत होगी उसका सारा वर्णन किया गया फिर बताया कि वो आपको रिवार्ड के रूप में जन्नत म मिलेगी फिर फाइनली पैघंबर हजरत मौहमस से जब उनकी पतने में सलमा कूसती हैं कि जन्नत की हूर जाधा अफजल है, स्रेस्ट है कि दुनिया की और दूनिया की और पिख्ण्बर हजरत मौहमसgos जो कि बहुत तारिक वेखती थे और लचीले वेखती थे उर समजदार वेक्ती थे उन्होंने यही कहा कि एक इमान वाली दुनिया की और जन्नत की हूर से सत्तर हजार गुना जादा अफजल है स्रेस्ट है यानि कि कुल मिला कर हम कहा है अपनी पतनी पे आए और अपनी बेटी पे आए अपनी बहन पे आए कि भई यह दुनिया की इमान वाली औरतें ही हैं जो हमारे घर परिवार को चलाती हैं अल्ला की इवादत करती हैं और सब को ले कर चलती हैं समनवे से तो इनकी इज़त करो और नेकिए एक कुछ बाते तो ये तो प्रतीक के रूप में है कि जन्नत की हूर से ज़्यादा अफजल दुनिया की औरतें और कुछ बात तो डारेक्ट कही गई है जैसे कि माओं के कदमों में जन्नत है ये बिलकुल प्रवाणिक हदीस है माओं के कदमों में जन्नत है हूर कहा है? जन्नत में हैं यानि कि जन्नत में हूर है और जन्नत मा के कदमों में है यानि हुर कहा हो गई, मा के कदमों में हो गई अच्छा ये बहु वचन कहा गिया है, माओं के कदमों में जन्नत है, याने कि हमें जन्म देने वाली मां और हमारे बच्चों को जन्नत अच्टेंगत है, कई लोग recommend inclusion रहता है कई लोग बोलते भी हैं कि बहु कल की आई बीवी के पीछे पागल हो गया जूरू का गुलाम होतना शाइए जिनदगी उसी के साथ में नहीं चला मा बेटी या मा बेटे का जोड़ा नहीं चला पती पत्नी का जोड़ा सनातन में भी जोरी शंकर है सिता राम है राधेश क्याम है तो जोड़े का बड़ा महत्तों था तो यही इसमें बताया गया कि भई आपको जनम देने वाली मा और आपके बच्चे को जनम देने वाली मा, दोनों के कदमों में जनना था तो यह नहीं को जोरू का गुलाम हो गया है, बलकि उसने एक शादी किया है, निकाह किया है, उसकी भी बराबर जिम्मेदारी उस आदमी पे है, वो अपनी पतनी की भी उतनी सेवा करें, उतनी बात मानें, उसकी उतनी इज़त क जितना अपने जनम देने वाली मा की करता है, इसलिए बहुवचन में कहा गया कि माओं के कदमों में जननत है, आपको जनम देने वाली मा, और आपके बच्चे को जनम देने वाली मा, अगर आपसे खूश आए, तो यही तो जननत है, ना माओं के कदमों में जननत है, तो य उन्होंने खुद कह दिया कि माओं के कदमों में जन्नत है और वो दुनिया की इमान वाली और अस्रेस्ट हुरू से क्लियर कट हो गया फिर तो किसी इशारे की भी जोरत नहीं इन सब चीज़ों पर लोग समझते नहीं है युवाओं को वरगलाते हैं आतंक भात पहलाते हैं वो बेचारा 17-18 साल का रड़का अपने शरीर में बंबांगे खतम हो जाता है और एक अमबर जी एक इंपॉर्टेंट बात एक और है अच्छा यह सारी बाते मैंने आपको इसलाम के दाएरे में बताई है इसको कोई भी काट नहीं सकता कि आपने गहर इसलामी बाते करता और इसलाम के दाएरे में एक बात और ये है कि कहते हैं कि हूर है ठीक हूर है पर आज तक किसी को हूर मिली नहीं है जो जन्नत की हूर की बात करते हैं वाई क्यूंकि इसलाम में एक कंसेप्ट है मालिक है क्यामत के दिल का He is the owner of judgment day judgment day आएगा judgment day के दिन सब के रिकोर्ट कार्ड प्रस्तुत कि जाएंगे judgment day में रिकोर्ट कार्ड के अधार पर अच्छे करम वालों को जननत मिलेगी बुरे करम वालों को दोजक मिलेगी और जब वो जन्नत में जाएंगे फिर वहां हूर होगी अगर आप इस हिसाब से भी चल रहे हैं जब कयामत आएगी तब यह सब होगा ना अब यह बताइए अभी तक कयामत आई है क्या अभी तक सारे लोग जो इस दुनिया से दारे पाणिशाएंगे जब जमीन में दफन है जब कयामत आएगी तब उठेंगे तब उनका हिसाब किताब होगा तब तो जन्नत दोजक मिलेगी ना अभी आज तक किसी मौलाना ने जन्नत देखी नहीं है क्यामत के बाद आएगा जज्मेंट के बाद आएगा एक सवाल मेरा यह है कि चाहे करला स्टोरी की बात हो कश्म आएगा जाता है बहातरूरों पर अगर बात हो तो बहातर हो इस तरह कि फिल्में मुस्लिम समाज द्वारा बनाई जानी चाहिए है हिंदू समाज द्वारा यदि फिल्म बनाई जा रही है तो उस पर dispute होता है कि हिंदू या कोई दूसरा हिसाई वेक्ति इसलाम को बुरे रूप में पेश कर रहा है जबकि मुसल्मानों को चाहिए कि जो कट्रपंथी जो चरमपंथी लोग इस तरह से हूरों का लालच दिखा कर युवाओं को वरगला रहे हैं तो हमारे इंटलेक्च्वल सामने आएं और ऐसी डॉक्यमेंट्री बनाएं और मुसल्मानों के बिच बताएं कि वाट इस एक्च्वल जन्ना जन्नत है क्या और बूर क्या है और उसके हिसाब से एक्स्प्रेंड करें जिससे कि युवाओं को सहीं दिशा मिले एह दिना सिरातल मुस्तक कीम पर चल सके तो इसको प्रोपेगेंडा फिल्म में इसलिए बोली जाती है कि सलीम जावेद अगर चोले फिल्म में बगवान के मंदिर का मजाग बना दें कि वहाँ पर हेमा मालनी और धर्मेंदर का सीन शूट कर दें वह बात होती है सामपरदाई कि आप एक मुसलिम हो तो आपको किसी दूसरे धर्म का मजाग नहीं बनाना चाहिए अब यह जो चित्र बनाये थे उनका क्या नम एम फुसेंड आपने जी माता सरस्वत्य और देवी देवताओं के नदर ने चित्र बनाये तो आपको नहीं बनाये जाना चाहिए इसलाम या मुसलमानों में प्रोपगेंड्डा फिल्म इसले कहा जाता है कि एक दूसरे को क्रॉस करते हैं चलीम जावेद मंदिर कमजाक उड़ाते हैं याULग वो फिर्प camb decorating नहीं है मैं इस ऐसे मैं आपको बताओं इसमें तो कुछ भी नहीं है, जो केरला स्टोरी जो मैं देखा नहीं हूं हूँ पर इसमें कोई बहुत हैं जबरदस्त कोई बात बता दिगई बहूँ हो अधर कि तरफ पहाड़ पर दिल्ली प्रेस जिसकी चंपक चपती हैं, ग्रह शोभा चंपक और ग्रह शोभा से लेके हिंदू समाज के पत भरश्टक तुर्सी दाज जी तक उन लोगों ने छापि है लेकिन वो छापने वाले सारे कौन हैं हिंदू समाज के लोग और हिंदुओं की कुरुईतियों पे उक उठारा घात करते हैं पचंपक सबने बच्पन से पढ़ी हुई है उसमें आप देखेंगे तो एक जो सियार है धूर्त सियार उसको हमेशा पंडित के रूप में दिखाते हैं वो लोग उस पे कभी भी हिंदुओं का एक जो एग्रे का मजां अगरेशन अ too उसका कारण यह है कि हंदु अपने धर्म की तुरूतियों को देखे और मुसल्मान अपने धर्म के it कुरूतियों को देखे कि दर्म कि लेखेंगे to start अच्छी बात समझाता है और मुसल्मानों में जो बुराईयां आ गए जैसे मैंने एक मौलाना की स्पीस सुन रहा थो उन्होंने बहुत अच्छी बात की यार पानी पिलाने का काम जैन मारवाड़ी सबसे जादा करते हैं प्याउ लगाने का काम यह काम मुसल्मानों को करना तो यह मौलाना ने कितनी अच्छी बात बोली कि मुसल्मानों जो कमी है वो बताए गए कि भाईया पानी का माहत्तो तो इसलाम में सबसे जादा बताया गया जैन मारवाड़ी सबसे जादा प्याउप बोल रहे हैं तो मुसल्मानों को शरम आनी चीए उनकी इस बात का कोई विरोध नहीं कर सकता कि इन्होंने मुसल्मानों को आप शब्द कर थे क्यों कि वो फुद मुसल्मान है? इसटी फिल्म में आती हैं तो यंको प्रोगेंड़ांडर फिल्म को चाह जाता है और दोनों तरफ जो 92 फिल्म है उसकी काफी चर्चा हो लिए है और अभी अजमीर दर्गा चिष्टी जो एक हादिम है उन्होंने सरवर चिष्टी रिन का नाम है उन्होंने महिलाओं को लेकर बैयन दिया जिसमें ने कहा कि महिलाओं तो चीज ही ऐसी होती है बाबाओं को देख लो जो देल में गए वो भी इसलिए और्तों के चक्कर में चले गए तो महिलाओं को लेकर उन्होंने महिलाएं चीजी ऐसी होती है जी महिलाएं चीजी ऐसी होती है कि आदमी फिसल जाता बड़े बड़े जो बाबा साराम और इस तरह के लोग गए वो भी औरतों के चक्कर में ही जेल गए और उन्होंने श्रद्धा और म कोशिश की है कि मैं तो अपनी मातां और बेहनों को उनको बुरा लगा है तो मैं माफी चाहता हूँ और इस तरह से उन्होंने कहा है तो सबसे बड़ी बात महिलाएं कोई ऐसी चीज होती है वस तू की तरह क्यों देखा जा रहा है महिलाओं को जो अपराद हुआ आज में 92 मे उसको दरगा के खास साथ क्यों जोड़ा जा रहे हैं देखे कुछ मुझे जो खबरे आई है कि वहां से जुड़े हुए लोगों ने कुछ लड़कियों के साथ यहां शोचन की घटना की थी और मेरे ख्याल से यह उसी पर फिल्म है तो इस फिल्म में कुछ चीजें हैं जो निकल कर सामने आएंगी तो उससे हमको प्रेणा लेनी चाहिए कि हमारी दरगाहों में हमारी खानकाहों में यदि कोई ऐसी हरकत होती है तो उस पे रूख लगे ताकि किसी को इस तरह की फिल्म बनाने का की नौबती ना है और यह जिन भी वेक्ती ने कहा है यह तो अगर चीज बोल दे रहे हो तो आपसे बुरा निकरिष्ट इंसान कोई नहीं हो सकता और वो जिस भी मौलाना ने बोला होगा वो भी मा के गर्ब से ही आया है उसकी भी कोई बेहन हो भी उसकी भी कोई बेटी होगी यदि वो उनको चीज की नजरों से देखता है तो उसको थोड़ा सा दिमागी संतुलन चेक करवाने की जोरत है कि वो कहां पर है. इस्तरी कोई चीज नहीं है, इस्तरी कोई वस्तू नहीं है, सम्मान की योग है और इसलाम में सबसे ज्यादा सम्मान इस्तरी फुरूष्ज दोनों में एदियम तुलना करें तो औरत का है. यहां त है कि वो आपको जन्म देती है अल्ला के हुक्म का पालन करती है वो आपको जन्म देती है इस तरह की बातें करना इसलाम विरोधी भी है सम्मिधान विरोधी भी है जो और चीजी है और जो मेनका और यह सब जो बोलते हैं कि और चीज होती है कोई फिसल जाता है यह हो जाता है जी वो औरत के कारण नहीं फिसलता है, अपने मन की गंदगी के कारण फिसलता है, और सनाता अंधर में इसकी व्याक्या की गई है, यह जो मेनका है, यह बाहर कोई फिजिकल मेनका नहीं है, यह तुमारे दिलो दिमाग की गंदगी है, जो दिन रात तुम चिंतन करते रहते हो प्टाप्तुए में कोई लड़का पढ़ रहा है उसके दिमाग में कोई बुरि बात आ रही है उस समय तो सामने लड़की नहीं खड़ी है ना कोई मेनका नहीं खड़ी फिर भी क्या करता है वो अपना पढ़ाई लिखाई शोड़के उड़ जाता है वो सोचता है यार किसी लड़की का डांस देख लूँ कुछ देख लूँ वो कभी इस्टाग्राम देखने लगता है कभी कुछ देख लूँ यह बता उसके सामने क कोई लड़की आई क्या यह तो उसके दिल में खुद यह भावना उठी ना तो मेनका आपके अंदर है मेनका और वर्शी रम्भा आपके अंदर है तो आप उसको शांत रखिए बाहर की लड़कियों को दोश मत दीजिए अपने अंदर की गंदगी को आप संभाली है ना अ हम पढ़ते हैं तो पढ़ाई में मन नहीं लगता है गंदे ख्याल मन में आने लगते हैं अकेले रहते हैं तो फिर हम कुछ कुछ कहीं और कुछ देखने लग जाते हैं अब इए एहम बात कही के समाज से ही सुधार की आवाज उटनी चाहिए लेकिन मुस्लिम समाज से एक तो सुधार की आवाज ही नहीं उटती और अगर कोई सवाल कर लिया जाए तो हर चीज़ को कहते हैं कि यह इसलाम के विरोद में हैं आप इसलाम के खलाब बोल रहे हैं आप तो BJP RSS के दलाल हैं, तो ऐसे में किस तरह से मुम्किन हो पाएगा जब हम Islamic Organizations हैं, उनकी तरफ से जो बड़े सवाल है, जिसे काफिर की बात आया है, कि काफिर की व्यार क्या है, जिहाद क्या है, बहत तरूरों की बात है, जो भी controversial issues हैं, उनको लेकर जब भी सवाल organization के तरफ से कोई positive narrative नहीं आया, जो लोग सवाल करते हैं, उनको अलग-अलग नामों से नमाज दिया जाता है, तो किस तरह से within the society आप वो जो बदलाब है, उसको हम उम्मीद कर सकते हैं, देखिए, सौव में से 99 लोग अगर एक विचार के पक्षधर हैं, और एक वेक्ति ए उदारन के लिए, माल लिजे, इसलाम में मुसल्मानों में सुधार की बात आपके जहन में आई, और आपको काम कर रही हैं, और बैचारी के कांदोलन चला रही हैं अपने इस channel के माध्यम से, तो आपका विरोध होगा, निशित होगा, और आपको उस विरोध को जहलना भी पड़ेगा, उस विरोध को जहलेंगी आप, तभी जाकर आने वाले समय में अपनी पीडियों को आप कुछ दे पाएंगी और लोग आपकी बात को स्विकारेंगी, जैसे हमारे एजुकेशन का एक अंदोलन चला, तो सर सेयद अहमाद खान साब ने जब आधुनिक शिक्ष गारे आउरे और वह जहलना है, क्यूंकि हम एक इसलाम और मुसेलमानों की चेवी अच्छी बनाना चाहते हैं, तो जो कटरपन्ति लोगा जीन इदारों से चीजे आनी चाहिए उन इदारों से नहीं आ dépend को हम और आपको ही सामने आना पड़ेगा, तो हम प्रगतिशील इसल प्राब्लम्स का सॉलूशन कैसे करना है लचीले पन से करते थे कखोरता से नहीं करते तो और हम यह विए उसी लचीले पन को लेकर चल रहे हैं कि हम सब को कैसे समाहिज कर सके हैं तो जो कट्रपन की वो आपको RSS का कहेंगे, वो आपका BJP का कहेंगे आपको, वो सुचे में कुछ राजनितिक पद चाहिए, इसको राज्य सभब चाहिए, इसको पद्मिश्री चाहिए, साथ आपको कुछ क्यों नहीं मिला क्या मिलना था हम को जो चाहिए यह चाहिए कि मौलाना साहब आप युवाओं को यह हूरों का सपना दिखाना बंकर दो यह दुनिया कैसे सुधारी जाए उस पे ध्यान दो तो हमारा परपस सौल हो जाएगा हमारा फरपस पदमश्री और राजयसवन से नहीं है और हमने तो आस्तगनिय का यह बात आप ही करते हो क्योंकि चीज़े आपके दिमाग में रहती हैं हमको कहते हो बीजेपी आर एसस का है और जो कहते हैं वो पीट पीछे या कि किस आरे से के नेता से मिलते हैं और किस बीजेपी के नेता से मिलते हैं जानकारी तो हमको भी आती है क्योंकि परपस आपका है राज्य सब और पद्विश्री का वो चीज़ थे हमें आरूपित करते हैं अरे हमको जो अल्ला जिसका बदला देना होगा वो देगा और दे भी रहा है इंशाल्ला तो ह